दोस्तों नमस्कार, ये है मार्गदर्शन फॉर सिविल सर्विसेज, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे सामान्य हिंदी के अंतर्गत महत्वपूर्ण हिंदी मुहावरे। दोस्तों यह टॉपिक विभिन्न राज्यों के सामान्य अध्ययन के सीसैट प्रश्न पत्र, यूपीपीसीएस, उत्तराखंड पीसीएस के सामान्य हिंदी मुख्य परीक्षा के साथ साथ समीक्षाधिकारी, सहायक समीक्षाधिकारी, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, खंड शिक्षा अधिकारी और टीईटी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों में मुहावरों का अर्थ पूछा जाता है। जब सीसैट प्रश्न पत्र में या ऐसे वनडे एग्जाम में सामान्य हिंदी का जो पार्ट होता है, खंड होता है, वहाँ से ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्नों में मुहावरों का सही अर्थ पूछा जाता है। इसके अलावा मुख्य परीक्षा में इसका अर्थ और वाक्य के रूप में इसका प्रयोग पूछा जाता है। ऐसे में ये ज़रूरी हो जाता है कि आपको मुहावरे का सही अर्थ मालूम हो, तभी आप इसको सही सही हल कर सकते हैं। दोस्तों आप इसका pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, प्रमुख हिंदी मुहावरे। दोस्तों मुहावरे शुरू करने से पहले सबसे पहले जान लेते हैं मुहावरा क्या होता है। तो ऐसा वाक्यांश जो साधारण अर्थ का बोध न कराकर किसी विशेष या विलक्षण अर्थ का बोध कराए, मुहावरा कहलाता है। मुहावरा एक वाक्यांश होता है। वाक्यांश इसलिए कि ये पूर्ण वाक्य नहीं होता है, ये केवल वाक्यांश होता है और ये पूर्ण वाक्य नहीं होता है और प्रायः ना से समाप्त होता है या, या क्रिया से समाप्त होता है मुहावरा। तो ऐसा वाक्यांश जो साधारण अर्थ का बोध न कराकर किसी विशेष या विलक्षण अर्थ का बोध कराए, मुहावरा कहलाता है। अरबी भाषा के मुहावरह का हिंदी में मुहावरा हो गया है। मुहावरे के प्रयोग से भाषा में सरलता, सहजता, प्रवाह और सबसे महत्वपूर्ण बात ये कि इसमें चमत्कार उत्पन्न होता है। इसका काम ये है कि बात को इतनी खूबसूरती से कहना कि सुनने वाला समझ भी जाए और उससे प्रभावित भी हो जाए। तो ये है मुहावरे की परिभाषा। अब आइए शुरू करते हैं महत्वपूर्ण मुहावरे या इम्पॉर्टेंट, टॉप इम्पॉर्टेंट मुहावरे और उनका अर्थ। तो आज का ये जो पहला मुहावरा है, अक्ल पर पत्थर पड़ना। अक्ल पर पत्थर पड़ना, इसका अर्थ होता है बुद्धि भ्रष्ट हो जाना। अक्ल पर पत्थर पड़ना यानी बुद्धि भ्रष्ट हो जाना। अपना उल्लू सीधा करना। अपना उल्लू सीधा करना, बहुत बार आपने लोगों को ये कहते हुए सुना होगा कि वो अपना उल्लू सीधा कर रहा है, तो इसका सीधा अर्थ होता है कि अपना काम निकालना। अपना उल्लू सीधा करने का अर्थ है अपना काम निकालना। तीसरा है पहाड़ टूट पड़ना। पहाड़ टूट पड़ना यानी भारी विपत्ति आ जाना, इसी को पहाड़ टूट पड़ना कहते हैं।
अगला जो मुहावरा है वो है घड़ों पानी पड़ जाना। तो घड़ों पानी पड़ जाना का अर्थ होता है अत्यंत लज्जित हो जाना या शर्मिंदा हो जाना। तो घड़ों पानी पड़ना का अर्थ है अत्यंत लज्जित होना। छक्के छूटना, छक्के छूटना यानी बुरी तरह पराजित होना, और छक्के छुड़ाना, छक्के छुड़ाना का अर्थ होता है बुरी तरह हरा देना। छक्के छूटना बुरी तरह पराजित होना और छक्के छुड़ाने का अर्थ है बु-, बुरी तरह से हराना। अगला है कलम तोड़ना। कलम तोड़ना माने बढ़िया लिखना या खूबसूरत लिखावट होना या बढ़िया लिखना। तो कलम तोड़ने का अर्थ है बढ़िया लिखना। चांद पर थूकना। चांद पर थूकने का अर्थ सीधा अर्थ होता है व्यर्थ की निंदा करना या फिर प्रशंसनीय व्यक्ति की निंदा करना। जो व्यक्ति इज्जतदार हो और जिसकी समाज में प्रतिष्ठा हो, प्रतिष्ठित व्यक्ति की निंदा करने को चांद पर थूकना कहते हैं। अगला है अन्न जल उठना। अन्न जल उठने का अर्थ है रहने का संयोग न होना, यानी एक जगह से जो रहने का विस्थापन हो जाना या रहने का संयोग न होना, अन्न जल उठना होता है। अगला मुहावरा है एक लाठी से सबको हाँकना। एक लाठी से सबको हाँकना, उचित अनुचित का ध्यान किए बिना व्यवहार करना, ए, एक लाठी से सबको हाँकना होता है। अगला देखते हैं कल पड़ना। कल पड़ने का ये जो मुहावरा है कल पड़ना, इसका अर्थ होता है चैन मिलना या सुकून मिलना। अंटी मारना, अंटी मारना यानी कि चाल चलना। आप इन मुहावरे को जो है वो तैयार करने के क्रम में इनका जो सटीक अर्थ है वो उसे याद कर लीजिए। जैसे जब ऑब्जेक्टिव टाइप में होता है तब वहाँ आप आराम से अगर जो इसका अर्थ जान रहे हैं तो वहाँ आराम से कर लेंगे। और उसी प्रकार जो प्रयोग है किसी वाक्य में प्रयोग करना या उसका एक वाक्य प्रयोग करना, तो जब आप उसका अर्थ जानते होंगे तभी आप उसका सही सही प्रयोग करेंगे और तभी आपको उस पर पूरे अंक मिलेंगे। अगला है बात तक न पूछना। जैसे कोई कहता है अरे उसने तो बात तक नहीं पूछी, तो इसका अर्थ होता है आदर न करना, सम्मान न करना, बात तक न पूछने मुहावरे का अर्थ होता है। अगला मुहावरा है कान देना। तो ध्यान देना, ध्यान से सुनना या ध्यान, ध्यान देना कान देना का अर्थ है। आंख मूंदना, आंख मूंद लेना या आंख मूंदने का अर्थ है मर जाना या मृत्यु हो जाना। अगला देखिए दाढ़ी में पेट हो, पेट, दाढ़ी पेट में होना इंपॉर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। दाढ़ी पेट में होना यानी छोटी उम्र में बहुत ज्ञान होना, इसको कहते हैं दाढ़ी पेट में होना।
अगला है सिर गंजा करना। सिर गंजा करने का अर्थ होता है बुरी तरह पीटना, बुरी तरह पीटना, सिर गंजा करना। अगला मुहावरा है दोस्तों कान भरना। कान भरने का सीधा अर्थ है पीठ पीछे शिकायत करना। ऐसे गांव में या कहीं भी आप लोगों को सुनते होंगे कि अरे वो मेरे पीठ पीछे कान भर रहा था या कान मेरे पीठ पीछे शिकायत कर रहा था या उसका कान भर दिया गया है। तो कुल मिलाकर कान भरना का अर्थ है पीठ पीछे शिकायत करना। बरस पड़ना, बरस पड़ने का है क्रोध में आना, अत्यंत क्रोधित हो जाना, इसका अर्थ होता है बरस पड़ने का अर्थ है अत्यंत क्रोधित होना या क्रोध में आना। अंगारों पर लोटना, अंगारों पर लोटना यानी ईर्ष्या, डाह या जलन होना। ईर्ष्या, डाह या जलन होना, अंगारों पर लोटना। अगला मुहावरा है अपना किया पाना यानी कर्म का फल भोगना। अपना किया पाना, अपना जो किया है उसका फल भोगना पड़ता है, तो कर्म का फल भोगना पड़ता है सभी को, उसी को यानी मुहावरे में अपना किया पाने का अर्थ है कर्म का फल भोगना। गूलर का फूल होना, गूलर का फूल होना मतलब लापता होना, गायब होना या दुर्लभ होना। गूलर का फूल जल्दी कोई देखता नहीं है क्योंकि कहते हैं कि गूलर का फूल उसके बीज के अंदर होता है, तो गूलर का फूल होना यानी लापता होना या दुर्लभ होना। गांठ बांधना, गांठ बांधना, मेरी बात अच्छी तरह से गांठ बांध लो, तो अच्छी तरह से याद करना या याद रखना गांठ बांधने का अर्थ होता है। पगड़ी उछालना, पगड़ी उछालना मुहावरा है, इसका अर्थ होता है बेइज्जत करना। किसी को बेइज्जत करना, किसी पगड़ी उछालने का अर्थ है बेइज्जत करना। अगला है देखिए गाल बजाना। गाल बजाना का अर्थ होता है डींग हाँकना या गप्पे मारना। तो गाल बजाना, डींग हाँकना या गप्पे मारना। डींग हाँकना मतलब भौकाल मारना, ये डींग हाँकने का अर्थ है। अगला है टांग अड़ाना। किसी काम में टांग अड़ाना, अड़चन या बाधा उत्पन्न करना। अड़चन या बाधा उत्पन्न करना टांग अड़ाने का अर्थ है। अगला देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है निन्यानवे का फेर। निन्यानवे का फेर का अर्थ होता है धन जोड़ने का बुरा लालच। किसी भी प्रकार से धन जोड़ने का बुरा लालच, निन्यानवे का फेर। अगला प्रश्न है तीन तेरह होना। तीन तेरह होना इसका मतलब होता है तितर बितर हो जाना। तितर बितर हो जाना यानी तीन तेरह होना। अगला प्रश्न है दोस्तों मुंह उतरना। मुंह उतरने का अर्थ होता है उदास होना। अरे किसी बात पे उसका मुंह उतर गया, छोट इतनी सी बात पे उसका मुंह उतर गया, यानी मुंह उतरना, इसका अर्थ होता है उदास होना। कान खड़े होना, कान खड़े होना सावधान होना या चौकन्ना होना। मेन कान खड़े होने का अर्थ होता है चौकन्ना होना या सावधान होना।
अगला मुहावरा है आंखें फेर लेना। आंखें फेर लेना मतलब उदासीन होना या ध्यान न देना। आंखें फेर लेना, कोई अगर जो आपसे आंखें फेर ले तो इसका मतलब आप में उसका इंटरेस्ट नहीं है, वो आपके प्रति उदासीन है या आपसे वो कोई मतलब नहीं रखना चाहता है। अगला मुहावरा जो है वो है सिर फिर जाना। सिर फिर जाने का अर्थ है पागल हो जाना। अरे उसका तो सिर फिर गया है, यानी वो पागल हो गया है। अगला मुहावरा देखते हैं दोस्तों, बत्तीसवां, लाल पीला होना। लाल पीला होना का अर्थ होता है अत्यंत क्रोधित होना। लाल पीला होना यानी अत्यंत क्रोधित होना। खून शुष्क हो जाना। खून खुश्क होना या खून सूख जाना, इसका अर्थ होता है अत्यंत भयभीत होना। अगला जो मुहावरा है चींटी के पर लगना या चींटी के पर जमना, इसका अर्थ होता है विनाश के लक्षण प्रकट होना, यानी अब चींटी के पैर लग गए हैं यानी उसके विनाश के लक्षण प्रकट होना, चींटी के पर लगना या चींटी के पर जमना मुहावरे का अर्थ होता है। और इस वीडियो का दोस्तों अगला प्रश्न है या लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, पटरी बैठना। पटरी बैठना का अर्थ होता है मन मिलना या अच्छे संबंध होना। किसी से मन मिलना या अच्छे संबंध होना पटरी बैठने का मतलब होता है। और कहा भी जाता है अरे उससे मेरी बहुत अच्छी पटरी बैठती है, मेरी पटरी बैठती है, तो उसका अर्थ होता है मन मिलना या अच्छे संबंध होना। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा इम्पॉर्टेंट, टॉप इम्पॉर्टेंट हिंदी मुहावरे जो परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण और उपयोगी हैं। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल मार्गदर्शन फॉर सिविल सर्विसेज को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।